नमस्का दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मैं अपने इस यूरीप चैनल पर मेरे प्यारे दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक सौड स्टूरी लेकर आया हूँ जिसके मादम से आपको इंगलिज पढ़ना आएगा नएने वर्ड का म स्क्राइब कर लेजिए और जो बेल आकन के घंटी होता है उसको प्रेस कर लेजिए ताकि जब भी मैं ऐसे वीडियो अप्लोड करूं आपके बास टाइम पे नोडिफिक्शन मिल जाए तो दोस्तों टाइम बेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे गाउन यह तो इस्टोरी का टाइटल हो गया अब आगे की स्टोरी पढ़ते हैं आखिरी स्टोरी में दिया क्या है यह जानते हैं तो यहां पे लिखा है आई एम मन्जीत आई लिव इन अबिलेश काल राम नगर देर आर मेनी हर्ट और सम्पक्का हावसे इन माई विलेश मैं मन्जीत हूँ मैं मन्जीत हूँ हाई मतलब मैं मतलब हूँ मैं मन्जीत हूँ आई लिव इन अबिलेश मैं रहता हूँ लिव मतलब रहना होता है मैं रहता हूँ इन अबिलेश एक गाउं में मैं एक गाउं में रहता हूँ और गाउं का नाम है राम नगर There are many huts and some pukka houses in my village Many huts का मतलब होता है कई सारे जोपडी कई सारा जोपडी, some pukka houses कुछ जो है पukka मकान या पukka घर कह सकते हैं आप In my village तो मेरे गाओं में कई सारे जोपडी और कुछ पकka का घर या फिर मकान है There is a post office, a health center and a school There is a post office, एक जो है एक डाक खाना है Post office का मतलब होता है डाक खाना, स्वरी डाक घर एक डाक घर है और एक जो है health, मतलब स्वास्त केंद्र है और एक school है There are mango, neem and people, trees in my village Trees मतलब होता है पेड, mango मतलब होता है आम, neem का पेड़ तो आप जानते ही है तो in the village, village में मतलब मेरे गाओं में जो है आम, neem और people का पेड़ है आम का पेड़ है, neem का पेड़ है और people का पेड़ है मेरे गाओं में my village has a pond village मतलब गाव माई मतलब मेरे मेरे गाउ मेरे गाउं में a pond pond मतलब होता है क्या होता है तालाब तो मेरे गाउं में एक तालाब है cows bulls boffalos horses dogs and goats drink water from the pond तिक व्यंवोरीद काउच मतलब होता है दोस्तों काउच मतलब घाएं यहां प्रण्वाइन की एक से जादा है एक तो गाउग में एक बहस तो रहेंगी नए यह गाएं तो रहेंगी नहीं बूल उल साण वुफालू मतलब होता है भैंस होर्स सब्सक्राइब जोडा ऑर गोर्स मतलब होता है म्याकरी द्रींक वार्टर पानी पीने के लिए प्तलाब में त Christmas से पानी पी अभी oh my village has a pond मेरे गाउं में एक तलाब है और जो है गाए भैंस जो होगे बुल मतलब होता है बैल होगे घोडे होगे कुटे होगे और बकिडियां हो गई यह सभी जो है तलाब से पानी पीती थी पीती है उसी के तलाब से जो है पानी पीती है सब्सक्राइब ग्रीर अंद फ्रेष्ट एर अरावंड इन वाई विलेज आई लाइक मई विलेज ग्रीनारी ग्रीनिलते होता होता ह क्यों . चारों तए sociedad सुनिए ग्रीनरी का मतलब होता है अ हर्याली फ्रेस एर का मतलब होते है ताजी हवा आल राउंड का मतलब होते चारो और मतलब चारो तरब आसपास चारो और इन माई विलेज मेरे गाओं में मेरे गाओं में सभी जगह या पी चारो और जो है ताजी हवा और हर्याली है I like my village मैं मुझे पसंद है अपना गाओं मुझे मेरा गाओं पसंद है तो दोस्तों यह story कैसा लगा अगर आपको यह story पसंद आया हो तो प्लीस एक लाइक कीजिए और चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन घंटी है बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लिजिए ताकि जब भी मैं ऐसे वीडियो अपलोड करूँ आपके पास टाइम पे नॉटिफिकर्सन मिल जाए तब तक के लिए गुडबाई आप मिलते नेक्स्ट वीडियो